Hello everyone, welcome to Study Zone. इस वीडियो में मैं आपको Haryana current affairs April के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोज़ के अपडेट पाने के लिए Study zone के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द नोटिफिकेशन पहुंच सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। अब आप Study Zone ग्रुप के दूसरे channel Study Zone Govt Jobs वाले चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। वहां पर जल्द से जल्द ऑल इंडिया गवर्नमेंट जॉब्स की नोटिफिकेशन डाली जाती है। आपका पहला क्वेश्चन है, पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो इसमें आंसर होगा पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस अजय कुमार मित्तल बने हैं। इससे पहले ये पद एस जे वाजिफदार के पास था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सूचना, जनसंपर्क और भाषा विभाग किस मंत्री के पास है? तो इसमें आंसर होगा आपका हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास। हरियाणा के गवर्नर कप्तान सिंह सोलंकी ने तत्काल प्रभाव से हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को सूचना, जनसंपर्क और भाषा के विभाग को सौंपा है। इससे पहले ये विभाग महिला एवं बाल विकास मंत्री कविता जैन ने संभाला था। तो इसलिए आपको इस क्वेश्चन में ध्यान रखना है। अब ये किसके पास चला गया? हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा से राष्ट्रीय स्तर पर गोवर्धन योजना कहां से शुरू की जाएगी? तो इसमें आंसर होगा गोवर्धन योजना करनाल से शुरू की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत बायोगैस संयंत्रों को व्यक्तिगत या सामुदायिक स्तर पर स्थापित किया जाएगा और स्वयं सहायता समूह के स्तर पर तथा गौशालाओं जैसे गैर सरकारी संगठनों के स्तर पर भी स्थापित किया जाएगा। और नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट भी करनाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने शहरी क्षेत्रों के लिए जल संबंधी कौन सी नीति शुरू की है? तो इसमें आंसर होगा वाटर एटीएम या जल एटीएम। इसमें अगर किसी शहर में दो वाटर एटीएम लगाए जाएंगे तो उनके बीच में कम से कम 400 मीटर की दूरी होगी। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि वाटर एटीएम पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसमें आपका आंसर होगा वाटर एटीएम पॉलिसी सबसे पहले हरियाणा राज्य में लागू की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा कैबिनेट ने झुग्गी निवासियों के लिए किस नई पुनर्वास नीति को मंजूरी दी है? तो इसमें आंसर होगा, हरियाणा कैबिनेट ने झुग्गी निवासियों के लिए हाउसिंग फॉर ऑल नीति को मंजूरी दी है और इसके तहत सरकारी जमीन पर शहरी झुग्गी निवासियों को अन्य क्षेत्रों में स्थानांतरित किए बिना आवास सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। यानी उनको एक शहर से दूसरी जगह पे शिफ्ट किए बिना ही वहीं पर सरकारी जमीन होगी, वहां पे उनके रहने के लिए जगह उपलब्ध कराई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कचरे से बिजली बनाने वाले 25 मेगावाट संयंत्र का निर्माण किस जिले में होगा? तो इसमें आंसर होगा गुरुग्राम जिले में। इसमें आपको ये भी याद रखना है कि कितने मेगावाट का संयंत्र ये बनेगा, तो इसमें आंसर होगा 25 मेगावाट का और ये गुरुग्राम में बनेगा। इसमें नेक्स्ट आता है कि आपसे कई बार गांव का नाम भी पूछ लिया जाता है, तो अगर आपसे गांव का नाम पूछा जाए तो यह गुरुग्राम जिले के बंदवाड़ी गांव में 502 करोड़ रुपए का एक बिजली संयंत्र स्थापित किया जाएगा, ताकि एकीकृत कचरा प्रबंधन योजना के तहत कचरे से बिजली पैदा हो सके। यह संयंत्र अगस्त 2019 तक स्थापित होगा और यह 25 मेगावाट बिजली पैदा करेगा और इसकी आधारशिला हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने रखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य सरकार ने अपने दो स्वास्थ्य संबंधी कार्यक्रमों खसरा रुबेला टीकाकरण अभियान और राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के लिए किसको ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो इसमें आंसर आएगा अंतर्राष्ट्रीय महिला शूटर गौरी श्योराण को। या अगर आपका क्वेश्चन है कि महिला शूटर गौरी श्योराण को किसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, तो आपको ये दोनों कार्यक्रमों का नाम याद रखना है, खसरा रुबेला टीकाकरण अभियान और राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। खसरा रुबेला टीकाकरण अभियान के तहत 9 महीने और 15 वर्ष के बीच के लगभग 80 लाख बच्चों को टीका लगाया गया। महिला शूटर गौरी श्योराण ने मार्च 2018 में कुआलालंपुर में आयोजित 7वें विश्वविद्यालय शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता और जर्मनी के सुहेल में विश्व चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता और तिरुवनंतपुरम में राष्ट्रीय चैंपियनशिप में 2 स्वर्ण पदक और 2 रजत पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन द्वारा संचालित गोबर धन योजना को कहां से शुरू किया गया? तो इसमें आंसर आएगा गोबर धन योजना को हरियाणा के करनाल में राष्ट्रीय डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट से स्टार्ट किया गया।
30 अप्रैल 2018 को केंद्रीय पेयजल और स्वच्छता मंत्री उमा भारती ने हरियाणा के करनाल में राष्ट्रीय डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में गोबर धन की योजना शुरू की। आपसे गोबर की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। तो इसमें आपकी गोबर की फुल फॉर्म है galvanised organic bio agro resources. इस योजना में पशु गोबर और अन्य जैविक अपशिष्ट को ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए उपयोग किया जाता है। बायोगैस संयंत्र स्थापित करने के लिए आवश्यक फंड केंद्रीय और राज्य सरकारों द्वारा 60-40 के अनुपात में प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला बॉक्सिंग चीफ कोच कौन बनी है? तो इसमें आंसर आएगा अमनप्रीत कौर। अमनप्रीत कौर जगाधरी की रहने वाली है और इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन ने इन्हें स्टार टू कोच के पद से नवाजा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा में किस स्थल पर नवनिर्मित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी IIT, Indian Institute of Technology, Delhi Techno Park के विस्तारित परिसर का उद्घाटन किया गया? तो इसमें आंसर आएगा सोनीपत में। 3 अप्रैल 2018 को हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और केंद्रीय मानव संसाधन विकास एवं जल संसाधन तथा नदी विकास राज्य मंत्री सत्यपाल सिंह ने संयुक्त रूप से राजीव गांधी एजुकेशन सिटी सोनीपत में नवनिर्मित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली टेक्नो पार्क के विस्तारित परिसर का उद्घाटन किया। इसमें आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि इसमें टोटल कितनी लागत लगेगी? तो इसमें आंसर आएगा इस परिसर की निर्माण लागत राशि लगभग 175 करोड़ रुपए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानुषी छिल्लर को किस ग्रुप ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसमें आंसर आएगा मानुषी छिल्लर को Malabar gold and diamond group ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया और इसी ज्वेलरी ब्रांड के विज्ञापन में पहले करीना कपूर भी नजर आ चुकी हैं। मानुषी छिल्लर हरियाणा के झज्जर जिले से संबंधित है और ये पिछले वर्ष मिस वर्ल्ड 2017 चुनी गई थी। ये सिक्सटी सेवन्थ नंबर की मिस वर्ल्ड बनी थी और ये भारत की छठी मिस वर्ल्ड बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस हरियाणा यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता? तो इसमें आंसर आएगा मिस हरियाणा यूनिवर्स 2018 का खिताब प्रीति छिकारा ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री का मीडिया एडवाइजर किसे बनाया गया है? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा के मुख्यमंत्री का मीडिया एडवाइजर राजीव जैन को बनाया गया है। और किसी भी तरह के विवाद से बचने के लिए राजीव जैन की धर्मपत्नी कैबिनेट मंत्री कविता जैन से सूचना, जनसंपर्क और भाषा विभाग वापस ले लिया गया।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर अब सूचना, जनसंपर्क और भाषा विभाग खुद संभालेंगे। यानी अगर आपका क्वेश्चन आए अब कि सूचना, जनसंपर्क और भाषा विभाग अब किसके पास है, तो आपका आंसर होगा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास। कविता जैन के पास शहरी स्थानीय निकाय और महिला एवं बाल विकास विभाग पहले की तरह बने रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा उर्दू अकादमी का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा उर्दू अकादमी का उपाध्यक्ष डॉक्टर चंद्र त्रिखा को नियुक्त किया गया। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि हरियाणा साहित्य अकादमी का वाइस चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? तो इसमें आंसर होगा हरियाणा साहित्य अकादमी का वाइस चेयरमैन राणा ओबरॉय को नियुक्त किया गया। राणा ओबरॉय मूल रूप से पानीपत के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स में हरियाणा के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते? तो इसमें आंसर आएगा कॉमनवेल्थ गेम्स में हरियाणा के खिलाड़ियों ने 22 पदक जीते और टोटल इंडिया ने यानी टोटल भारतीय खिलाड़ियों ने छियासठ पदक 66 मेडल्स जीते, जिनमें से 26 स्वर्ण पदक, 20 रजत यानी सिल्वर मेडल और 20 कांस्य पदक जीते हैं। इस बार के Commonwealth Games Gold Coast Australia में हुए हैं, जिनमें से सैंतीस खिलाड़ी हरियाणा के थे। इन्होंने नौ गोल्ड, छह रजत और सात कांस्य पदक जीते हैं। टोटल आपके 22 पदक बन जाते हैं जो हरियाणा के खिलाड़ियों ने जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स के विजेताओं को हरियाणा सरकार द्वारा कितनी राशि दी जाएगी? तो इसमें आपके सबसे पहले आता है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, यानी जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है उन्हें डेढ़ करोड़ रुपए और एक क्लास की नौकरी दी जाएगी। नेक्स्ट आता है जिन्होंने सिल्वर मेडल यानी रजत पदक जीता है उन्हें पिचहत्तर लाख रुपए और क्लास बी की नौकरी दी जाएगी। और नेक्स्ट आता है जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक जीता है उन्हें पचास लाख रुपए और क्लास सी की नौकरी दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय कहां पर खोला जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय करनाल में खोला जाएगा। इसमें आपका एक क्वेश्चन और बनता है कि हरियाणा में चिकित्सा महाविद्यालय कहां पर खोला जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा चिकित्सा महाविद्यालय जींद में खोला जाएगा। आपको दोनों क्वेश्चनों में डिफरेंस रखना है। अगर आपसे पूछा जाए चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय तो आपका आंसर होगा करनाल में। अगर आपसे पूछा जाए चिकित्सा महाविद्यालय तो आपका आंसर आएगा जींद में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला startup incubator cum centre of excellence centre कहाँ खुला? तो इसमें आंसर आएगा पंचकुला में, और इसका उद्घाटन हरियाणा के शिक्षा मंत्री रामविलास शर्मा ने किया। यह हरियाणा का पहला ऐसा सेंटर है जहां 50 से ज़्यादा विषयों पर छात्रों को प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में रेल कोच फैक्ट्री कहाँ बनेगी? तो इसमें आंसर आएगा हरियाणा में रेल कोच फैक्ट्री गन्नौर सोनीपत में बनेगी और इसकी कुल लागत 600 करोड़ रुपए होगी। सोनीपत में बनने वाली इस फैक्ट्री में ट्रेन के डिब्बों की सजावट और नवीकरण संबंधी काम होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी की परीक्षा में दूसरा स्थान किसने प्राप्त किया है? तो इसमें आंसर आएगा यूपीएससी की परीक्षा में दूसरा स्थान हरियाणा की बेटी सोनीपत की अन्नू कुमारी ने प्राप्त किया है। अन्नू कुमारी को हरियाणा के सोनीपत जिले में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि पहला स्थान किसने प्राप्त किया है तो आपका आंसर आएगा हैदराबाद के अनुदीप दुरीशेट्टी ने पहला स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन है? तो इसमें आंसर आएगा भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल बनी है। रानी रामपाल 2018 में सभी टूर्नामेंटों में कप्तान रहेंगी, जिनमें जुलाई में होने वाले विश्व कप और जकार्ता में होने वाले एशियाई खेल शामिल है। रानी रामपाल का संबंध हरियाणा के शाहबाद मारकंडा कुरुक्षेत्र जिले से है और इनका जन्म 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को शाहबाद मारकंडा में हुआ था। 2010 में 15 वर्ष की उम्र में वो महिला विश्व कप में सबसे युवा खिलाड़ी बनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? तो इसमें आंसर आएगा भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान है P R Sreejesh. Next question है, हरियाणा शुभ ज्योत्सना पेंशन योजना 2018 का लाभ किन लोगों को मिलेगा? तो इसमें आंसर आएगा हरियाणा शुभ ज्योत्सना पेंशन योजना का लाभ जून 1975 से मार्च 1977 के बीच आपातकाल के दिनों में कैद या पीड़ित लोगों को इसका लाभ मिलेगा। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि हरियाणा शुभ ज्योत्सना पेंशन योजना 2018 के अंतर्गत कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो इसमें आंसर आएगा इसके अंतर्गत दस हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस योजना के तहत हरियाणा सरकार सिंचाई उपकरणों को खरीदने पर राज्य के किसानों को सब्सिडी प्रदान कर रही है? तो इसमें आंसर आएगा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत हरियाणा सरकार फव्वारों, मिनी स्प्रिंकल और टपका इत्यादि सिंचाई उपकरणों को खरीदने पर सब्सिडी दे रही है। सिंचाई उपकरणों को खरीदने पर सब्सिडी का लाभ उठाने के लिए सभी इच्छुक किसानों को इस योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्कूल बैडमिंटन चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल किसने जीता? वर्ल्ड स्कूल बैडमिंटन चैंपियनशिप हाल ही में पूना में आयोजित हुई थी और इसमें सिल्वर मेडल पारस माथुर ने जीता। पारस माथुर हरियाणा के बहादुरगढ़ के रहने वाले हैं। बहादुरगढ़ हरियाणा के झज्जर जिले के अंतर्गत आता है और इसमें पारस माथुर ने सिल्वर मेडल जीता। वर्ल्ड स्कूल बैडमिंटन चैंपियनशिप में 15 देशों के सैकड़ों खिलाड़ियों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में इंट्रा स्टेट ई वे बिल कब से लागू हुआ? तो इसमें आंसर आएगा हरियाणा में इंट्रा स्टेट ई वे बिल 20 अप्रैल 2018 से लागू हुआ। ई वे बिल हरियाणा में सामानों के इंट्रा स्टेट संचालन के लिए अनिवार्य है। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।